जय हिंद, future of India आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं हूं हिमांशु कुमार। इस वीडियो में बात करेंगे lti यानी कि लार्सन और टर्बो इन्फोटेक और mindtree के मर्जर को लेकर। पिछले छः माह से रस्साकसी चल रही थी, यानी कि प्रोसेस चल रहा था इन दोनों कंपनियों को मर्जर को लेकर, जिसे फाइनली चौदह नवंबर दो हज़ार बाईस के दिन हरी झंडी मिल गई। यानी कि चौदह नवंबर के दिन अप्रूवल मिल गया, ये दोनों कंपनियां मर्ज होंगी और रिकॉर्ड डेट रखा गया है चौबीस नवंबर दो हज़ार बाईस, यानी कि चौबीस नवंबर दो हज़ार बाईस के दिन दोनों कंपनियां मर्ज हो जाएंगी और उसके बाद दोनों कंपनियों को मिलाकर एक नाम होगा। देखिए, इस कंपनी के जो इन्वेस्टर्स हैं, दोनों कंपनी के जो इन्वेस्टर्स हैं, उनके मन में तरह तरह के सवाल आ रहे हैं कि इन्वेस्टर्स के बाद ऑनरशिप किसके पास रहेगा, नाम क्या होगा, उनके शेयर्स का क्या होगा, और सबसे ज़रूरी सवाल कि जब मर्ज हो जाएगी दोनों कंपनियाँ तो उसके बाद इन कंपनियों का, यानी कि ये कहें कि एक जो कंपनी बनेगी मर्जर के बाद उसका भविष्य क्या होगा। इन सभी मुद्दों पर एकदम विस्तार से बात होगी, लेकिन शुरुआत करते हैं शुरू से। हम जानते हैं कि lti एक आईटी सेक्टर की दमदार कंपनी है, आईटी सेक्टर में अपना रुतबा कायम कर चुकी है। यह ऐप डेवलपर के साथ साथ इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेजमेंट, डिजिटली सर्विस प्रोवाइड करने वाली कंपनी है। इसके अलावा देखेंगे तो यह आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मीडिया और एनर्जी सेक्टर में भी काम करने वाली कंपनी है। इस कंपनी का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा रहा है, मैनेजमेंट बढ़िया से काम करता है, बैलेंस शीट काफ़ी मजबूत है। वहीं यदि mindtree की बात करें तो mindtree भी आईटी सेक्टर से बिलोंग करने वाली कंपनी है और आईटी सेक्टर में इसने भी अपना झंडा गाड़ा हुआ है। देखेंगे तो यह company globally software developer company है। यदि बात करें दोनों कंपनियां जब मर्ज हो जाएंगी तो दोनों कंपनियां के मार्केट कैप और रेवेन्यू को मिलाकर बात करें तो यह देश की छठी सबसे बड़ी कंपनी बन जाएगी। एक सवाल आपके मन में आ रहा है कि मर्जर के बाद नाम क्या होगा, चलिए नाम की बात कर लेते हैं। दोनों कंपनियां जब चौबीस नवंबर के दिन मर्ज हो जाएंगी तो उसके बाद इनका जो नाम होगा वो होगा lti mindtree, यानी कि लार्सन और टर्बो mindtree. दोनों कंपनियों के नाम में कोई छेड़छाड़ नहीं किया गया, दोनों को नाम को सिर्फ एक कर दिया गया है। नाम में lti पहले लगा है, यानी कि ये बात स्पष्ट है कि इस कंपनी का जो ऑनरशिप जिसके पास रहेगा वो lti के पास रहेगा। lti यानी कि लार्सन और टर्बो इन्फोटेक। अब देखिए, नाम में lti पहले लगा है इसलिए lti के पास कंपनी का ऑनरशिप नहीं रहेगा। इसके पीछे वजह यह है कि lti का सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी mindtree में है, तकरीबन सिक्सटी एट परसेंट के आसपास lti का हिस्सेदारी mindtree में है। इसी वजह से ऑनरशिप lti के पास आएगा आफ्टर मर्जर। अब बात कर लें आफ्टर मर्जर इन्वेस्टर्स के शेयर्स का क्या होगा, क्योंकि इन्वेस्टर्स सबसे ज़्यादा इसी बात को लेकर परेशान हैं कि जब दोनों कंपनियां मर्ज हो जाएंगी तो उनके शेयर किसके पाले में जाएगी, किसको मिलेगी, कितनी मिलेगी, किस हिसाब से मिलेगी, इस पर बात करते हैं। देखिए, दोनों कंपनियां चौबीस नवंबर के दिन जब एक हो जाएंगी तो उसके बाद lti के जो शेयर होल्डर्स हैं उन्हें तो कुछ नहीं करना है, उनके पास lti का शेयर जितना है उतना उसी रूप में, उसी फॉर्म में, उसी नाम से रहेगा। लेकिन जो mindtree के शेयर होल्डर्स हैं उनके पोर्टफोलियो में शेयर्स का नाम चेंज हो जाएगा, उनका शेयर्स lti में तब्दील हो जाएगा। अब ये किस रेशियो में तब्दील होगा इस पर बात करते हैं। चलिए इसे एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। मान लीजिए यदि आपके पास mindtree के सौ शेयर्स हैं तो वो आपके पास आफ्टर मर्जर तिहत्तर शेयर्स lti के आएंगे, यानी कि जिसे इस रूप में रखा गया है कि प्रत्येक सौ शेयर्स के बदले तिहत्तर शेयर्स दिए जाएंगे।
और मान लीजिए ये तो 100 शेयर्स की बात हो गई, लेकिन यदि किसी व्यक्ति के पास 10 शेयर हैं तो क्या उन्हें 7.3 शेयर मिलेंगे, या किसी व्यक्ति के पास यदि 50 शेयर हैं तो क्या उन्हें 35.5 या 6 शेयर मिलेंगे? ऐसा नहीं है। देखिए एग्जैक्ट शेयर जो है वो तो आ जाएगा, लेकिन जो फ्रैक्शंस का शेयर है जैसे पॉइंट पाँच, पॉइंट चार, पॉइंट सात, वो जो फ्रैक्शंस का शेयर है वो अभी कंसोलिडेट करेगा और कंसोलिडेट करेगा लगभग 2-3 माह तक। हालांकि कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की तरफ से कोई एग्जैक्ट डेट नहीं दिया है कितने दिनों तक ये मार्केट में जो फ्रैक्शन शेयर है कंसोलिडेट करेगा, लेकिन ऐसा माना जा रहा है तो 3 माह तक कंसोलिडेट करेगा। और जो फ्रैक्शंस का शेयर है, मान लीजिए किसी के पास पॉइंट चार शेयर हैं, किसी के पास पॉइंट सात शेयर हैं, वो सारे फ्रैक्शन शेयर्स को मिलाकर जो कंपनी के डायरेक्टर्स हैं, हालांकि इसके लिए अलग से ट्रस्टीज बनाए गए हैं, तो जो ट्रस्टीज हैं उनको मार्केट में सेल करेंगे और सेल करने के बाद जो रुपया मिलेगा तो उसके बाद शेयर होल्डर्स के जो फ्रैक्शन शेयर्स हैं उनको उस रेशियो में रुपया दे दिया जाएगा। कुछ दिन बाद आप देखेंगे लगभग 2-3 माह के बाद आपके पोर्टफोलियो में जो फ्रैक्शन शेयर्स हैं उनका रुपया जो भी उस समय शेयर प्राइस चल रहा होगा उसके हिसाब से आपको मिल जाएगा। तो शेयर्स का बंटवारा इस हिसाब से होगा। और शेयर के नाम को लेकर मैंने बता दिया कि जिनके पास lti के शेयर्स हैं उन्हें lti के शेयर मिलेंगे और जिनके पास mindtree के शेयर हैं वो शेयर lti के रूप में तब्दील हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये कन्फ्यूजन आपको दूर हो गया होगा। फिर भी ये यदि इन दोनों कंपनियों को मर्जर से लेकर कोई भी सवाल आपके मन में है तो आप मुझे comment में पूछ सकते हैं। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।